गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज मैंने सोचा कि सुबह सुबह थोड़ा सा टाइम है तो एक वीडियो बना लेता हूँ इनकी। आ, मैं breakfast कर रहा था तो ये मुझे बड़ी प्यार से देख रहे थे कि मैं इनको बाहर निकालूं, तो मुझसे भी रहा नहीं गया और मैंने इनको बाहर निकाल दिया। लेकिन ये मुझे बहुत परेशान कर रहे हैं अब, ये मुझे अपना खाना नहीं खाने दे रहे को। अब मैं इनको उनका देता हूँ। ये लो किट्टू, खा लो।
अभी सर्दियाँ हैं तो इनको मूंगफली बहुत पसंद आती है, क्योंकि ये टेस्ट में भी अच्छी होती है और गर्म भी रहती है खाने के लिए।
तो आप अपने बर्ड्स को अभी प्रोवाइड कर सकते हैं। ले लो तुम अलग ले लो, अलग ले लो, ये लो, ये लो, ये लो, ये लो। ये मैंने आपको लास्ट वीडियो में बनाया बताया था कि इनकी फ्रेंडशिप बहुत ही तगड़ी वाली है।
जैकी किट्टू के बिना रह नहीं पाता। अब देखो अभी कितने प्यार से शेयर करके खा रहे हैं। वैसे ही तो बर्ड्स आपस में लड़ लेते हैं, लेकिन इनमें ऐसा कुछ भी नहीं है, ये अपना आराम से प्यार से शेयर कर लेते हैं।
अच्छा, आप लोगों में से कितने लोगों के पास ऐसे हैं पेयर जो cockatiel और रिंग नेक एक साथ रखते हैं? मुझे नहीं पता इनको आप क्या क्या खिलाते हो क्या नहीं खिलाते, लेकिन जैसे कि अभी सर्दियां चल रही हैं तो सर्दियों में मैं ऑलमोस्ट इनको थोड़ी सी गर्म डाइट देता हूँ ताकि ठंड से भी बचे रहें और इनको थोड़ा सा अच्छा हेल्दी खाना मिले। इसमें मैंने अभी मूंगफली मिलाई हुई है, बाजरा है, जवार है, सनफ्लावर सीड्स हैं। ज़्यादा गर्म भी मतलब ठीक रहता है इनके लिए।
कम क्वांटिटी में दो, लेकिन ऑलमोस्ट सारी चीज़ें दो। सर्दियों में क्या लोग करते हैं कि सीड्स वगैरह ज़्यादा कर देते हैं और वो फ्रूट्स वगैरह कम कर देते हैं, तो प्लीज़ ऐसा ना करें, थोड़ा थोड़ा सा प्रोवाइड करो इनको। आ, इनको जो पसंद नहीं होगा आपको वैसे ही पता चल जाएगा एक दो बार खाने में। तो ऑलमोस्ट ऐसी चीज़ें मत डालो जो केज में सड़ती रहें और जिसमें फंगस वगैरह लगे, क्योंकि सर्दियों में क्या होता है धूप वगैरह बहुत ही कम रेयर आती है, तो फंगस लगने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, जिससे हमारे बर्ड्स बहुत जल्दी बीमार पड़ जाते हैं। तो प्लीज़ इन सब चीज़ों का ध्यान रखो, केज की सफाई ज़रूर करें, पानी चेंज करें इनका।
इनकी नज़रें हैं मेरे खाने पे ही कि मैं क्या खा रहा हूँ। ये देखो, नहीं अपना खाओ।
Yeah, yeah, yeah.
अच्छा ये लो लो, देखो इसे रोटी खानी है।
बैकग्राउंड में आवाज़ आ रही होगी, वो मिक्कू है, उसको मैंने निकाला नहीं है। वो क्या करता है कि वो इन दोनों को शांति से बैठने नहीं देता, उनको बाइट करेगा और भगा देगा कि मैं ही मेन हूँ। तो इसलिए मैं उसको ऑलमोस्ट इनके साथ कम ही निकालता हूँ। जब सारे साथ में होते हैं ये, तो मिक्कू थोड़ा सा अग्रेसिव हो जाता है इनके साथ, क्योंकि वो फीमेल है, उसका हमने नाम मिक्कू रखा हुआ, लेकिन है वो फीमेल, अदरवाइज़ वो बहुत क्यूट है। मैं आपको उसकी वीडियोज़ और दिखाऊंगा। सो, आज की वीडियो हम यहीं ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको मिक्कू से ही मिलवाऊँगा। सो प्लीज़ अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। Thank you.